इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देख कर किसी दवा का उपयोग करते है और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. सिलोरी 10 tablet एक दवा है, जिसका इस्तेमाल उच्छ रक्चाप, उच्छ रक्चाप के इलाज के लिए किया जाता है. यह calcium channel blocker के रूप में जानी जाने वाली दवाओं के एक वर्ग से संबंधित है, जो रक्चाप को कम करने में मदद करता है. यह दिल के दौरे और stroke को रोकने में मदद करता है. यह angina दिल से संबंधित सीने में दर्ड को रोकने के लिए भी निर्धारित किया जा सकता है. सिलोरी दस टेबलेट अकेले या अन्य दवाओं के साथ निर्धारित किया जा सकता है. खुराक आपकी स्थिती की गंभीरता पर निर्भर करता है. आप इसे दिन के किसी भी समय भोजन के साथ या बिना ले सकते हैं, लेकिन बहतर होगा कि इसे हर दिन एक ही समय पर ले. इसी भी अचानक होने वाले स्पाई की पहचान करना मुश्किल हो जाता है और यदि आप इसे लेना बंद कर देते हैं, तो आपकी स्थिती और खराब हो सकती है. नियमित व्यायाम के साथ सक्रिय रहना, अपना वजन कम करना और स्वस्था हार खाने से भी आपके आपको नियंतरत करने में मदद मिलेगी. इस दवा को लेते समय अपने डॉक्टर की सलाह का पालन करें. सबसे आम साइड इफेक्ट्स में ठकान, एडिमा, पैरों में सूजन, नींद आना, चक्कर आना, निस्तबधता, दिल की असामान्य धरकन, धरकन और सिरदर्ध शामि से दुषप्रभाव गंभीरता में कम होते हैं. अध्ययनों से पता चला है कि यह गुर्दे पर भी सुरक्षात्मक प्रभाव डालता है. इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको लीवक, किड्नी या दिल की कोई समस्या है. गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए. आपको अपने डॉक्टर को यह भी बताना होगा कि आप कौन सी अन्य दवाएं ले रहे हैं. विशेश रूप से वे जो उच्च रक्चाप या हरदय की स्थिती का इलाज करन के लिए उपयोग की जाती हैं. यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह दवा ठीक से काम कर रही है. आपको नियमित रूप से अपने रक्चाप की जांच करवानी चाहिए. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.